अब हम आपको भारत की उस समुद्र शक्ती के बारे में बताएंगे जिसकी पूरी दुनिया में आज चर्चा हो रही है आंदर प्रदेश के विशाका पटनम में एक बहुत बड़ा युद्ध अब्यास हुआ जिसे मिलन कहते हैं और इस युद्ध अब्यास में 50 से जादा देशों की नौसेनाओं ने हिस्सा लिया और इस दोरान इन सभी देशों की नौसेनाएं भारत के आईनस विकरांत और आईनस विक्रमादित्ते की ताकत को देखकर हैरान थी और ये made in India aircraft carriers हैं जिन्होंने पहली बार इस युद्ध अभ्यास में हिस्सा लिया है और इनकी तस्वीरें देखकर आज आप हैरान रह जाएंगे इतनी शांदार तस्वीरें आज हम आपको दिखाने वाले हैं इन्शांदार और भव्य तस्वीरों में आप देख पाएंगे आई एनस विकरांट 262 मीटर लंबा और 62 मीटर चोड़ा है और ये इतना विशाल है कि इस aircraft carrier पर एक साथ 30 से ज्यादा fighter jets और helicopter तैनाथ हो सकते हैं और इस पर भारतिय नौसेना के 1709 सानिकों को भी तैनाथ किया जा सकता है एक बार में जबकि आई एनस विकरामदित ते इससे भी बड़ा aircraft carrier है जिसे floating city यानि एक तैरता हुआ शेहर कहा जाता है और ये इतना विशाल है कि इसमें football के तीन stadium समा सकते हैं और अब आप बंगाल की खाड़ी से नए भारत की इस नई समुद्र शक्ती पर हमारी ये विशेश और भव्वे रिपोर्ट देखिए मैं ठीक पीछे जो आप helicopter देख रहे है उसी में सवार होके हम जाएगे INS Vikram Aditya पे जो एक aircraft carrier है और वहाँ पर किस तरीके से naval air operations होते है लगभग आदे घंटे के सफर के बाद अब हम INS Vikram Aditya पर बहुत चुके हैं और इस वक्त हम वे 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 गौल में है और ये जो जगा है वो लगभग 90 km दूर है विशाका बटनम कोर से और INS Vikram Aditya पर इस वक्त नेवल operations होने वाले है यहां पर आप देख सकते हैं भार्टीय नौसेना का जो के तक हेलिकॉप्टर है वो उडान भरने वाला है इस वक्त जो आप तस्वीरों में देख रहे हो वो MiG 29K है और सौटी जगाता लगा रहा है और इसकी जो अभी की स्पीड अब जो मैं बोलू तो 700 से 800 किलोमिटर पर धी घटने से यह यहां पर सौटी लगा रहा है Bay of Bengal में बीच समंदर में किस तरीके से आप तस्वीरों में देख सकते है कि MiG 29K लगाता सौटी लगा रहा है और यह बहुत इंपोर्टेंट है यह जो पूरा नेवल एक्सराइस है वह बहुत इंपोर्टेंट है किस तरीके से इंडियन नेवी एक सक्ती प्रदशन यहां पर कर रहा है यहां पर आप देखें कई सारी सौटी सर्च और रेस्ट्व ऑपरेशन के बाद जो हेलिकॉप्टर चिये तक है वो इस समय यहां पर आइनेस विक्रम आदिते पर लैंड किया जा रहा है आप देखें किस तरीके से पहले उस तपका शक्ती प्रदशन किया लगाता सर्च और रेस्ट्व ऑपरेशन किया और अब यहां पर सर्च रेस्ट्व ऑपरेशन के बाद जो हेलिकॉप्टर चिये तक है वो फिर से आइनेस विक्रम आदिते पर लैंड हो चुका है एक्राफ पे एक टेल होक होता है जो आपने देखा होगा जब लैंडिंग हो रही थी और फ्लाइट डेक पे पीछे की और आपको तीन वायर दिखेंगे जो इतने डिस्टेंस अबाट चार इंच डेक से उठे हुए होते हैं वायर होते हैं और यह वायर नीचे जाकरके है इंजन से कनेक्टेट रहते हैं मैं जब लैंडिंग करने आता हूं तो मैं फ्लेर आउट नहीं करता है मैं कुशन नहीं करता लैंडिंग को मैं फुल फोस के साथ लैंडिंग करता हूं ताकि एकदम प्रिसिशन लैंडिंग हो और इस प्रिसिशन लैंडिंग के होते हुए ह वो जब हुक तच्डाउन होता है तो वायर उसके आगे जो वायर है वो उसको इंगेज कर देता है और नीचे जो हैड्रॉलिक इंजेन है वो उसको एक्राफ्ट को खीच करके रुपते हैं विच वाट यू सौ इसका है अप्रोच स्पीड मान लो लगबग 270 किलोमेटर एनार 1.2 सेकंड में from 270 किलोमेटर एनार तो 0 is the forces experience by the aircraft आयने स्विकरमादी ते जो कि इंडियन एरक्राफ्ट केरियर है उस पर इस तरीके से आप जब हेलिकॉप्टर चलाते है इसका experience बताईगे चेतक हमारे नेवी का सबसे पुराना हेलिकॉप्टर है चेतक हमेशा हमेशा इसे ही नेवी में search and rescue रोल पे का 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 करते आ रहे हैं लगबग 60 years हो चुके है चेतक को अपने भारतिय नौ सेना पे जब पहली बार इसको हमने इंडिक किया था and search and rescue is one of the most important aspect of carrier operation जब भी हमारे जो fighter aircraft है जब भी यो लोग उरान भरते हैं तो उनको अगर खुदाना खास्ता अगर कुछ accident हो जाए उनको बचाने के लिए हम तुरन वहाँ पे पहुंच जाते हैं इसलिए जब भी भी इंडिन नेवी में फ्राइटर फ्राइंग होती है एक्राफ केरियर पे तो हमेशा SAR रोल पे हमारे या तो चेतक या तो एलेज दोनों जहाज रेडी होते हैं मुझे कहना चाहिए कि we are not we are total of seven women officers बट हम शायद नेवी भी हमें ऐसे ही देखती हो और हम भी अपने आपको एक officer के रोल में देखते हैं ना की महीला के रोल पे but environment बहुत अच्छा है it is not different from any shore unit it is just that we are at sea that is the only difference otherwise we are doing the same duties that we do on the shore इस वक हम मौझूद है इंडियन नेवी के aircraft carrier INS विकरान पर और ये इंडियन नेवी के लिए आन बान और शान है ये मैं इसले कह रहा हूँ कि ना सिर्फ ये इंडियन नेवी का चौथा aircraft carrier है लेकिन INS विकरान पूरी तरीके से भारत में बना हुआ है ये पूरी तरीके से made in India है